हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे से होंगे और आपने class 12 Term 2 Maths का सिलेबस पढ़ना शुरू कर दिया है। जैसा कि इस चैनल पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी मैथ्स मिलने जा रही है, तो आप बस इस चैनल से जुड़े रहिए, आपको हम पूरी मैथ्स यहाँ पे प्रोवाइड करने जा रहे हैं। हम लोगों ने इंटीग्रेशन का सफ़र शुरू किया हुआ है, आप ही लोगों ने कमेंट में बताया हुआ था, उसी के अकॉर्डिंग सारा सबको शेड्यूल किया गया था। ज़्यादातर कमेंट इंटीग्रेशन के ही थे। तो इंटीग्रेशन में हम लोगों ने लेक्चर 1 से 5 तक ऑलरेडी 4 तक रिकॉर्ड कर दिया है। आज जो हम करने जा रहे हैं वो 5 लेक्चर है, जिसमें हम लोग exercise 7.3 करेंगे और इसका पार्ट 1 डाल रहे हैं। आज पार्ट 2 में इसको कंप्लीटली खत्म कर देंगे, ठीक है। तो आज जो पढ़ेंगे इंटीग्रेशन यूजिंग Trigonometric Identities होंगी, है ना। आइडेंटिटीज तो आप 1 में भी लगा रहे थे, 2 में भी लगा रहे, लेकिन आज जो है आइडेंटिटी जो स्पेसिफिक होंगी, जहां पे कुछ पर्टिकुलर पार्ट हमें कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, कॉस स्क्वायर होगा, साइन स्क्वायर होगा, यानी कि पावर्स में आज बन रहा होगा क्वेश्चन हमारा। अभी तक एंगल के मल्टीपल में आ रहा था, कॉस टू एक्स हो रहा था, तब हम लोग सब्स्टिट्यूशन मेथड वहां पे यूज करके लगा रहे थे। आज हम लोग विशेष अप्रोच होगी, आइडेंटिटीज होगी, यानी कि आपको sine two x, cos two x इस तरह के फार्मूले आपको याद होंगे, तभी आप आज के क्वेश्चंस कर पाओगे। तो चलो देखते हैं, पहला क्वेश्चन हमने जो लिखा हुआ है कॉस स्क्वायर एक्स लिखा हुआ है बेटा। तो आपको मैं कॉस का फॉर्मूला बताना चाहता हूँ। कॉस टू एक्स जो होता है, इसके कई फार्मूले हैं बच्चे, 3 फार्मूले तो आपने पढ़े हैं, 10 के टर्म्स में एक चौथा भी होगा। चलो, तो कॉस टू एक्स जो होता है two cos square x minus one होता है। तो हम यहाँ से अपनी जो अप्रोच लगाना चाहते हैं वो क्या है कि पावर को रिड्यूस करो, एंगल को बढ़ाइएगा। पावर अगर हमारी 2 लगी है उसको रिड्यूस करके आप 1 लाइएगा और एंगल के मल्टीपल में जितना हो जाए होने दो, क्योंकि हम सब्स्टिट्यूशन मेथड में एंगल जितना बड़ा हो जाए टेन एक्स ट्वेंटी एक्स उसको हम टी मान के हैंडल कर लेते हैं। तो पावर हमें कम यहाँ पे करनी होगी, ठीक है ना। ये पावर ना फंक्शन की नहीं बेटा, क्वेश्चन की पावर है। तो ये सोचो क्वेश्चन की पावर को आप घटाना चाहते हो ताकि आप उसको इजीली कर पाओ, कुछ ऐसे सोचना है। तो हमें पावर इसकी कम करने के लिए हमने क्या किया, यहाँ से कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकालते हैं। तो कॉस स्क्वायर एक्स बेटा हो जाएगा 1 इधर ले आइए तो 1 प्लस कॉस टू एक्स और 2 को डिवाइड में कर दो इधर आके। तो इस तरह से कॉस स्क्वायर एक्स जहां भी हमें मिलेगा उसको हम लोग रिप्लेस कर रहे होंगे 1 plus cos two x upon two से। ध्यान रखो कॉस स्क्वायर एक्स को हम लोग किससे रिप्लेस करने जा रहे हैं बच्चे, 1 plus cos two x divided by two से। ये हमने आइडेंटिटी यूज कर ली, वही तो आज का है, Trigonometric Identities के थ्रू हम लोग सॉल्व करेंगे। 2 से आप बाहर ले लो 2 को, इंटीग्रेशन के अंदर 1 प्लस कॉस टू एक्स बचा। अब आप इनका Integration जितने फास्ट कर सकें कर लीजिए, ठीक है। मैंने आपको शॉर्टकट भी ऑलरेडी बता दिया था। तो one by two as it is रहेगा, वन का integration आप करेंगे तो एक्स आएगा। कॉस टू एक्स का integration, ऐसे सोचो कि अभी ये टू एक्स लिखा ही नहीं तो कॉस का integration क्या होता है, साइन एक्स होता है बच्चे। ये आज की क्लास में आपको बताया जा रहा है क्योंकि हमने ऑलरेडी आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड से टी मानकर करना सिखा दिया है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, कॉस टू एक्स लिखा है, तो कॉस टू एक्स को आप ऐसे बोलो कॉस एक्स है, कॉस एक्स का integration साइन एक्स होगा, लेकिन है तो टू एक्स तो साइन टू एक्स आ जाएगा। अब टू एक्स जो गड़बड़ पार्ट है इसी के डिफ्रेंशिएशन करो और उससे डिवाइड कर दो। तो बेटा कितना डिवाइड करना है, टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन टू, टू से डिवाइड किया कितना हो गया ये। इस तरह से हमारा आंसर ये बन जाएगा। अब हो सकता है कि आप इसको टू को यहाँ भी डिवाइड करो यहाँ भी डिवाइड करो, यानी कि आप ऐसे भी लिख सकते हो x by two plus sine two x upon four plus c, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये पहला क्वेश्चन है, आसान सा है। आपको अगर ये आइडेंटिटी आती है ना तो आपका काम हो जाएगा। ध्यान रखो इसमें क्या, पावर करो कम, यानी क्वेश्चन की पावर कम करो और एंगल को बढ़ने दो जितना बढ़ रहा है। चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। साइन स्क्वायर एक्स है बच्चे, यहाँ फिर से साइन स्क्वायर है, यानी कि पावर को कम करो। साइन स्क्वायर को हम कैसे तोड़ेंगे, तो कॉस टू एक्स का एक अगला फार्मूला होता है बच्चे साइन स्क्वायर के टर्म्स में, one minus two sine square x. यहाँ से टू साइन स्क्वायर एक्स को आप इधर लाइए तो टू साइन स्क्वायर एक्स इस तरफ आ जाएगा, हो जाएगा वन माइनस का कॉस टू एक्स। अब यहाँ से साइन स्क्वायर एक्स आप निकाल लो, जो आप रिप्लेस कर रहे होंगे किससे, one minus cos two x upon two से, यानी कि जहां भी साइन स्क्वायर एक्स होगा उसको हम लोग क्या लिख रहे होंगे, one minus cos two x upon two. तो बस देर मत करो, यहाँ पे वैल्यू को पुट कर दीजिए। वैल्यू पुट करते हमें क्या मिल गया, साइन स्क्वायर एक्स जगह पे one minus cos two x upon two मिल जाएगा। इस क्वेश्चन को करने के लिए की पॉइंट ये है, आपको ये याद है तो आप कर लेंगे। तो बस अलग अलग डिवाइड करो या फिर टू बाहर ही निकाल लो। वन बाई टू मैंने बाहर निकाला, यहाँ पे क्या बचा, वन बचा, माइनस का कॉस टू एक्स बचा। अब अलग अलग सबका क्या करना है, integration करना है। One by two as it is रहेगा, जो वन है उसका integration कितना हो गया, एक्स हो गया, माइनस माइनस इसकी वजह से मैंने लगा लिया। अब सोचो कॉस टू एक्स है, कॉस टू एक्स का अभी हम लोग integration करके आ रहे हैं ना, कॉस टू एक्स है integration कितना, sine two x by two, simply sine two x by two. अभी यही तो पिछली वाले क्वेश्चन में किया है बच्चे, जरा देखो कॉस टू एक्स का difference integration sine two x upon two ही तो लिखा था, यहाँ पे प्लस तो प्लस आ गया, अब की बार यहाँ पे क्या आ रहा है, माइनस तो माइनस आ गया, बाकी हूबहू वैसा ही रह रहा है ना। तो आंसर मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ आपका x, ये टू को यहाँ भी डिवाइड कर दो, यहाँ भी डिवाइड कर दो, सबका है टू, प्रसाद है, इस वाले को दो उस वाले को दो, तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चे, x by two minus sine two x upon में फोर।
और प्लस कांस्टेंट का साइन जो सी चल रहा है उससे भी आप रख लो, उसको छोड़ो नहीं, उसने काफ़ी साथ आपका निभाया तो उसके साथ रहना है। अभी हम लोग जो पढ़ रहे हैं बच्चे, इस सी की वजह से इस तरह के इंटीग्रेशन को बोला जाता है इनडेफिनेट इंटीग्रेशन। इसको क्या बोला जाता है? इनडेफिनेट, क्योंकि सी की वैल्यू फिक्स नहीं, इसलिए इसका नाम इनडेफिनेट है। आगे आप देखोगे डेफिनेट पढ़ने वाले हो जिसमें लिमिट वगैरह भी लग जाएगी इंटीग्रेशन में, मतलब यहाँ पे कोई वैल्यू होगी, यहाँ पे कोई वैल्यू ऐसे कोई होगी, तो उसको बोलते हैं डेफिनेट इंटीग्रेशन, वो आगे देखेंगे। चलिए नेक्स्ट नंबर पे लिखा है साइन थ्री एक्स और cos two x, sine three x into में कॉस टू एक्स लिखा हुआ है। तो बच्चे आइडेंटिटी जो इसमें यूज होने जा रही है वो हम लिख रहे हैं यहाँ पे। अगर कभी साइन ए लिखा हो, कॉस ए लिखा हो, तो दो का मल्टीप्लाई होना जरूरी है, नहीं है तो कर लो। क्वेश्चन में हम लोग मानते हैं अभी फिलहाल के लिए आइडेंटिटी के यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई है, तो आप क्या लिख रहे होंगे, साइन लिखें, एंगल सम कर लें ए प्लस बी, ठीक है, प्लस साइन लिखें यहाँ पे, एंगल को सब्ट्रैक्ट कर लें ए माइनस बी, यानी साइन के साथ एंगल का सम प्लस साइन के साथ एंगल का difference, two sine A cos A इस तरह से होगा। तो यहाँ बच्चे टू नहीं है तो हमने टू से मल्टीप्लाई किया, टू से डिवाइड भी कर लो, आई इक्वल टू आपका क्वेश्चन इस तरह से बन रहा होगा one by two, two sine A cos B, तो क्या लिखिए, साइन लिखो, एंगल में दोनों को ऐड करो, प्लस लिखो, साइन लिखो, और एंगल को आप ऐड कर लें, जो भी आए उसको dx के साथ इंटीग्रेशन में हम लोग कर लेंगे, ठीक है। तो एंगल क्या है, थ्री एक्स है और टू एक्स है, एंगल क्या है, थ्री एक्स है और टू एक्स है, उनको एक बार ऐड किया, एक बार माइनस कर लेते हैं, ठीक है, एक बार ऐड किया, एक बार माइनस कर लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, तो वन बाई टू बना इंटीग्रेशन, ये कितना बच्चे हो गया फाइव एक्स, तो साइन फाइव एक्स बन गया। एंगल बढ़ने से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, बढ़ने जो इतना बन रहा है, ठीक है, तो साइन एक्स यहाँ पे, और अब इनका इंटीग्रेशन करना आसान है। अब आप जानते हो अप्रोच कैसे आपको करना है, one by two as it is जैसा लिखा हुआ है, साइन फाइव एक्स का इंटीग्रेशन हो गया माइनस कॉस फाइव एक्स, मेरी बात समझ रहे हैं ना, वन लाइन में करना है। अब साइन फाइव एक्स का इंटीग्रेशन हो गया कॉस फाइव एक्स माइनस में, और एंगल जो है उसके डिफरेंशिएशन से डिवाइड करना, एंगल कितना फाइव एक्स, फाइव एक्स का डिफरेंशिएशन फाइव, आप फाइव से डिवाइड करिए, आ गया इस तरह से। साइन एक्स का integration again minus cos x, और क्या करो प्लस सी कर लो, आप ऐसा ही छोड़ दो या फिर टू से सबको डिवाइड कर दो या माइनस कॉमन लेके आप जैसा करना चाहो वैसा कर लो। चलिए आगे बढ़ते हैं, one minus cos x upon one plus cos x, बच्चे यहाँ पे one minus cos x one plus cos x, तो कॉस एक्स के दोनों फार्मूले आपको याद होना चाहिए, कॉस एक्स नहीं कॉस टू एक्स के, तो कॉस टू एक्स के वो दोनों फार्मूले हैं। एक तो कॉस को कॉस के टर्म्स में तोड़ना है, एक साइन के टर्म्स में तोड़ना है, तो ध्यान दो, कोई नहीं। One minus two sine square x दूसरा फार्मूला है बच्चे two cos square x minus one. तीसरा मैं लिख नहीं रहा हूं, चलो लिख ही देते हैं, cos square x minus sine square x. चौथा भी लिखवाओगे क्या? टेन के टर्म्स में होता है, ठीक है, बाकी देखेंगे आगे। तो चलो हमें जिनकी जरूरत है, देखो यहाँ पे एक चीज अच्छे समझो, अगर कॉस वन प्लस है तो कॉस को कॉस के टर्म्स में ही तोड़िएगा। मैंने क्या कहा, अगर कॉस वन प्लस लेकर के आता है मतलब इस तरह से, तो कॉस को कॉस के टर्म्स में तोड़ो, यानी कि ये फार्मूला हम लोग लगाएंगे। अगर वन माइनस लेकर के आया यहाँ पे तो फिर ये वाला फार्मूला हम लोग लगाएंगे। माइनस के लिए कॉस अगर दिखे तो माइनस के टर्म्स में तोड़ना होगा, प्लस के लिए प्लस के टर्म्स में, या यूं कहो कॉस अगर प्लस में है तो कॉस को कॉस के टर्म्स में ही ओपन करिएगा, यानी two cos square x minus one, और अगर कॉस माइनस में है तो टू साइन स्क्वायर एक्स वाला टर्म आप यूज करिएगा। किस तरह से देखो क्या कहा। और एक चीज भी समझ लो कि यहाँ पे टू एक्स नहीं एक्स है, तो अगर टू एक्स ना होके एक्स होता तो यानी कि फार्मूला कुछ इस तरह से सारे बदल जाते। कॉस एक्स क्या होता फिर, one minus two sine square two cos square minus one. मैंने क्या किया है, अगर टू एक्स है तो एंगल आधा आधा एक्स एक्स दिया गया है, अगर एक्स है तो उसका आधा एंगल यानी एक्स बाई टू और एक्स बाई टू दिया जाएगा। मेरी बात समझ गए? तो कॉस एक्स को हम लोग इस तरह से ट्रीट कर रहे होंगे जैसा कि मैंने अभी बोला है। कॉस ऊपर माइनस में है तो माइनस में होने की वजह से इसे हम लोग तोड़ेंगे साइन में, तो ऊपर हो जाएगा वन माइनस, साइन में तोड़ोगे तो one minus two sine square x, लेकिन एंगल एक्स है तो एक्स बाई टू आने वाला है। यहाँ पे क्या लिखा है, वन प्लस लिखा है, कॉस के टर्म्स में है तो कॉस में तोड़ना होगा, तो two cos square x by two minus one और डी एक्स, इस तरह से हो गया। ब्रैकेट ओपन करिए, जैसे ब्रैकेट ओपन किया वन से वन कैंसिल, ऊपर बचा प्लस का two sine square x by two. यहाँ पे जैसे ब्रैकेट ओपन करेंगे माइनस वन, इस वन से कैंसिल होकर two cos square x by two and d x, two से टू कैंसिल हो गया, हमें कितना मिल रहा है यहाँ पे tan square x by two. और आपको बताया गया टेन स्क्वायर कहीं भी हो हमें बिल्कुल पसंद नहीं है, उसको किस में तोड़ेंगे बच्चे, सेक स्क्वायर में तोड़ लेंगे। तो टेन स्क्वायर एक्स होता तो sec square x minus one तोड़ते हैं, लेकिन यहाँ पे tan square x by two है तो हम लोग क्या लिख रहे होंगे, sec square x by two minus one. तो हम लोग इसको लिख रहे होंगे sec square x by two minus one, x by two minus one, ठीक है, और डी एक्स। अब देखो सेक स्क्वायर एक्स का तो इंटीग्रेशन टेन एक्स होता है, sec square x by two का टेन एक्स बाई टू, गड़बड़ किसने किया, एक्स बाई टू ने, तो एक्स बाई टू का डिफ्रेंसिएशन वन बाई टू, उससे डिवाइड करोगे यानी टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्या कहा मैंने, समझते हैं।
Sec square x by two यानी सेक स्क्वायर एक्स के जैसा है नहीं, sec square x by two sec square x के जैसा, तो सेक स्क्वायर एक्स की वजह से आता टेन एक्स, इसका इंटीग्रेशन। लेकिन है तो एक्स बाई टू। बच्चे यहाँ पे कैसे करेंगे, हम लोग लेक्चर फाइव में हैं इसलिए आपको अप्रोच अब फास्ट बताई जा रही है। आप क्या करो, इसको टी मानोगे पूरे को, तो ये बनेगा सेक स्क्वायर टी, तो टेन स्क्वायर टी आएगा, टी की वैल्यू वापस करोगे तो इस तरह से एक्स बाई टू आ जाएगा। इस लेक्चर फाइव में आपके कमेंट हमें बहुत जरूरी है। आप इस अप्रोच को समझ पा रहे हो कि नहीं, नहीं समझ पा रहे तो इसको फिर हम टी मान के और डिटेल में दिखाएंगे, क्योंकि हो सकता है आप कोर मैथमेटिक्स यानी कि आप पीसीएम से ना हो, क्योंकि पीसीएम कहीं ना कहीं ज़्यादा मेहनत करता है कॉमर्स विद मैथ वाले से, ऐसा माना जाता है। मैं किसी को कमज़ोर नहीं बता रहा हूँ, अदरवाइज सभी अपनी अपनी फील्ड में मास्टर ही होते हैं, ठीक है ना। एरिया ऑफ इंटरेस्ट ही सब्जेक्ट को कमज़ोर बनाता है, बाकी कोई सब्जेक्ट कमज़ोर नहीं होता है। टेन एक्स बाई टू है, अब x बाई टू का डिफ्रेंशिएशन किया तो आपने क्या बोला वन बाई टू, उससे आप क्या कर रहे हैं डिवाइड कर रहे हैं, तो वन बाई टू डिवाइड में लिखें या फिर ऊपर मल्टीप्लाई कर लें, तो आपका हो जाएगा two tan x by two, इतने पार्ट का डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन हो गया। अब माइनस वन है, माइनस वन को आप कर रहे होंगे तो उसका आएगा एक्स, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आपका आंसर यहाँ पे टूटने वाला है और प्लस सी कॉन्स्टेंट आप यहाँ पे लगा लें, ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट बढ़ते हैं, साइन क्यूब एक्स लिखा है, कॉस क्यूब एक्स लिखा है, डी एक्स लिखा है, यहाँ पे I इक्वल हमने इसे सपोज कर लिया। अप्रोच क्या रहेगी कि साइन स्क्वायर इंटू साइन लिखने वाले हैं साइन क्यूब को, मैंने कहा साइन स्क्वायर एक्स इंटू में साइन एक्स इसको लिखा और कॉस क्यूब एक्स को ऐसा ही बना रहने दिया। क्यों करना है ऐसा वो अभी दिखाएंगे आपको, ठीक है। अब आगे हमने साइन एक्स डी एक्स पीछे लगा दिया, यहाँ पे ऐसे sine x d x, sine square x को ऐसे ही रखा, चलो बदल ही लो, एक ही स्टेप में सारा कर लेते हैं। साइन स्क्वायर एक्स को लिख लिया one minus cos square x, कोई इशू नहीं होगा, ये आइडेंटिटी है, टेंथ से आप जान रहे हैं इसे, और ये क्या कॉस क्यूब एक्स यहाँ पे ऐसे लिखा। अब अगर पूरा क्वेश्चन देखें तो cos cos square cos cube ही दिख रहा है, कॉस का डिफ्रेंसिएशन करने पे साइन एक्स आता माइनस में, तो यहाँ पे हमें देखो आप या तो चाहो तो उस कॉस को चेंज कर लो साइन के टर्म्स में, यानी कि कॉस एक्स इस तरह से भी लिख सकते हो या इसको लिख लो। हमने पहले देखा साइन क्यूब एक्स को, तो मैं साइन क्यूब एक्स को ही चेंज कर ले रहा हूँ, ठीक है। तो आंसर आपका चेंज भी हो सकता है दूसरे पैटर्न से अगर आप करने जा रहे हो तो। तो अब आपको यहाँ पे कैसा दिख रहा है, हमने कहा यहाँ पे कॉस एक्स को टी मान लो, let cos x is equal to t, तो क्या मिलेगा माइनस का साइन एक्स डी एक्स, इक्वल में डी टी के, ठीक है। तो जहां जहां कॉस एक्स है वहां पे क्या बन गया बच्चे, टी बन गया, यानी वन माइनस टी स्क्वायर हो गया, ये ये टी क्यूब हो गया, और साइन एक्स डी एक्स निकल जाएगा किसके इक्वल, माइनस डी टी के। साइन एक्स डी एक्स हो गया माइनस डी टी के इक्वल। तो यहाँ पे हम लोग लिख रहे होंगे माइनस का डी टी, तो डी टी लिख लेते हैं और माइनस आगे लगा लिया। अब इसका टी क्यूब का अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे minus t cube plus minus minus plus t की पावर फाइव हो जाएगा और integration डी टी। इंटीग्रेशन कर लीजिए इसी स्टेप में इसका। टी क्यूब लिखा है तो टी की पावर फोर बनेगा, डिवाइड बाई फोर बनेगा और माइनस यहाँ पे लगा लेना, प्लस टी की पावर फाइव का करोगे टी की पावर सिक्स बनेगा, डिवाइड में सिक्स बनेगा, वैल्यू को वापस कर लेना, यानी टी जिसको माना उसको वापस करने जा रहे हैं। तो आपका आंसर यहाँ से ये आने वाला है। टी किसे माना बेटा, कॉस साइन कॉस को माना, सॉरी कॉस को माना, तो माइनस का कॉस की पावर में फोर एक्स डिवाइड में फोर प्लस कॉस की पावर सिक्स एक्स डिवाइड में सिक्स एन प्लस सी। तो इस तरह से ये आपका आंसर हो गया। थोड़ा सा फास्ट हूँ लेकिन ऐसा नहीं कि मैंने कॉन्सेप्ट छोड़ा हुआ है, ऑलरेडी हम लोग चार लेक्चर कर चुके हैं, पांचवा लेक्चर है बच्चे, तो आपको यहाँ तक मेहनत करके आना पड़ेगा, तब जाके आपको चीज़ें जल्दी से निकल रही होंगी। फिर भी आपके कमेंट्स का हमें इंतजार रहेगा। इस क्वेश्चन को मैं एज ए होमवर्क आपको देना चाहता हूँ। अप्रोच मैं आपको बता देता हूँ। कॉस एक्स है, वन प्लस कॉस एक्स है, सभी को हाफ एंगल में आप तोड़िएगा, सभी को हाफ एंगल में तोड़ेंगे। अभी इससे पहले जो मैंने आपको तीन फार्मूले बताए थे बेटा, तीन फार्मूले ये रहे, ये आपकी हेल्प करने वाले हैं। बट यहाँ टू एक्स नहीं है तो क्या मिलेगा, एक्स बाई टू मिलेगा, कुछ इस तरह से आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आप इसको कर लेना, आपके होमवर्क के लिए छोड़ा गया है ये, ये होमवर्क में है बच्चे। जैसा भी आपको नहीं आता है तो बताइएगा, लेक्चर नंबर डालिएगा और उसमें लिख दीजिए कमेंट में कि लेक्चर नंबर फाइव का होमवर्क हमें समझा दीजिए, तो हम उसको भी दे रहे होंगे, ठीक है। तो आगे फिर मिलेंगे लेक्चर नंबर सिक्स में, इसी एक्सरसाइज का हम लोग पार्ट टू लेकर के आएंगे। डिटेल आपको पूरा जैसे मिल रहा वैसे ही कराया जाएगा। बाकी आपसे वही एक चीज़ की सपोर्ट करिए, उसके लिए क्या करना आपको सब जानते हो, सब बच्चों में बताइए कि आपको इस चैनल पे अब मैथ्स का कंटेंट भी मिल रहा है, ठीक है। तो मिलेंगे हम लोग एक अच्छे सेशन के साथ। Thank you very much.